जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो सबसे पहले आप सभी को, जितने भी छात्र और छात्राएं इस वीडियोस को देख रहे हैं या फिर जितने भी लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं, आप सभी को शिक्षक दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में जो है हम लोग स्टार्ट करेंगे chapter 2 है ये, लेकिन ये English core है। याद रखिएगा, हम लोग जो करने जा रहे हैं ये English core है, उसका chapter 2 है और ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके weekly test and final exam के लिए। तो ये फास्ट रिवीजन होने वाला है, तो जल्दी से आप लोग वीडियो को भी लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को इस तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। देखिए, सबसे पहले सवाल भी आपसे पूछा गया है ना कि the author of the story we are not afraid to die if we can all be together. कह रहा है कि we are not afraid to die if we can to be together. ये जो जित, ये जो जितना आप देख रहे हो ना, ये चैप्टर का नाम ही है। ठीक है, अब इसका ऑथर का नाम आपको बता देना है, लेखक का नाम इसका बताना है। तो इसका जो लेखक का नाम है कौन है बताइए। तो इसके जो लेखक के नाम होंगे ना, तो ये है आपका गॉर्डन, है ना, Gordon Cook and Alan East. ठीक है, ये होगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, याद रखिएगा, जितना लंबा नाम है ना कहानी का उतना लंबा देखिएगा आप, इसका राइटर का भी नाम लंबे ही है। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आइए। अगला सवाल है हमारा कि when did the narrator begin his voyage. इसका मतलब क्या हुआ है कि, कि ये जो राइटर है ना, जो वर्णन करता है, अपनी यात्रा इन्होंने कब शुरू किया था, ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा जुलाई 1976 में इसने अपनी यात्रा शुरू किया था। ठीक है, अगला सवाल है हमारा कि twenty hundred, two hundred years ago round the world voyage was made by. अब इसका कहने का मतलब है कि 200 साल पहले दुनिया भर की यात्रा किसके द्वारा की गई थी। ठीक है, चार ऑप्शंस आपको दिया गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा कैप्टन जेम्स कुक्स। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, याद रखना है सभी को। नेक्स्ट है आपका the narrator started the voyage from. ये जो नैरेटर है ना, लेखक, इसका कहने इसने यात्रा कब कहाँ से शुरू किया था, है ना, फ्रॉम कहाँ से शुरू किया था, ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्लाईमाउथ, है ना, प्लेमाउथ। ठीक है, याद रहेगा सभी को, Plymouth. Who was Mary. Next है क्वेश्चन नंबर 5 पे ध्यान दीजिएगा। कह रहा है कि हु वाज मैरी, मैरी कौन थी आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा नैरेटर वाइफ। ये जो लेखक है, वर्णन करता है, इसकी वाइफ है। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा for how many years the narrator spent honing his seafaring skills. ठीक है, इसका क्या अर्थ हो गया कि जो वर्णन करता है, जो राइटर है, अपने समुद्री कौशल को निखारने में कितना वर्ष बिताया। ठीक है, इसको जो है कितना समय बिताया था ये आपको बतानी है, तो राइट आंसर हो जाएगा सोलह साल बिताया था, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं कि what was name of the author's boat. अब ऑथर्स का जो बोट था, जो नाव था, ठीक है, उसका नाम आपको बताना है। तो उसका नाम वेव वॉकर था। कौन था? वेव वॉकर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग एट पे, कह रहा है कि who joined the narrator in the voyage in Cape Town. ठीक है, केपटाउन की यात्रा में जो वर्णन करता है, जो लेखक है, उसके साथ कौन शामिल हुआ? ठीक है, ज्वाइंट, ज्वाइंट मतलब क्या होता है? शामिल हो जाना। तो कौन शामिल हुआ था? तो Larry Weigel and Herb Sigler. ठीक है, इसको याद रखिएगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, बस समझ लीजिए एक बार, आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा। और ऐसे कितनों रट लीजिएगा ना तो आंसर भूलिएगा ही भूलिएगा। The length of wave walker was, ये वेव वॉकर था उसका जो नाव था उसका लेंथ बताना है, उसका लंबाई बताना है, तेईस मीटर का था। कितना का था? तेईस मीटर का था, याद रखिएगा। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, कह रहा है आपसे कि the weight of wave walker was. अब वेव वॉकर का जो वेट आपको बताना है, वजन उसका कितना था, तो तीस टन यानी कि थर्टी टन। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल है question number eleven, the wave the waves passed pleasantly up to. ठीक है, इसका अर्थ हो गया, ठीक है, अब ये जो पूछ रहा है कि यात्रा जो था ना ये वाला, अब ये जो यात्रा था ये सुखद कहाँ तक था ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका केपटाउन। ठीक है, क्या हो जाएगा? केपटाउन। केपटाउन तक तो जो है इसका यात्रा क्या रहा, सुखद रहा। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए। On the second day out of Cape Town the encountered waves up to. Cape Town के मतलब बाहर से दूसरे दिन आ, जो है जो लहरें थी उनका सामना करना पड़ा था वेव्स का। ठीक है, तो लगभग वो कितना मीटर ऊंचा लहर थी वो आपको बताना है, बारह मीटर, पंद्रह मीटर, दस मीटर या फिर चौदह मीटर। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका पंद्रह मीटर लहरों का सामना करना पड़ा था वेव्स का। नेक्स्ट है आपका what was the occupation of the author. जो उसका जो क्या धंधा था ये आपको बताना है, व्यवसाय बताना है उसका, क्या काम वो करता था। टीचर था, सेलर था, बिजनेसमैन था या फिर टेलर था।
राइट आंसर हो जाएगा बिजनेसमैन, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 14 पे। Why did the narrator decide to go for around the world voyage, यानी कि यात्रा पे, दुनिया की यात्रा पे निकलने के लिए जो है उसने क्यों ऐसा यात्रा जाने का निर्णय लिया था, ये आपको बतानी है। राइट आंसर हो जाएगा option number B, to duplicate the voyage made 200 years ago by Captain James Cook. मतलब 2 साल पहले की गई यात्रा की नकल करने के लिए कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा। ठीक है, 200 साल पहले जो यात्रा किया गया था कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा, तो उसी का ये क्या करने वाला था, नकल करने वाला था। भैया उसने किया तो हम भी करेंगे। ठीक है, बस यही इसका कहने का मतलब है और कोई मतलब नहीं है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 15 पे। क्वेश्चन नंबर 15 में कह रहा है कि who were Sue and John. Right answer हो जाएगा द नैरेटर्स चिल्ड्रेन। नैरेटर के जो क्या थे, बच्चे थे। ठीक है, याद रखना है। What was Sue full name, Sue's का फुल नेम आपको बताना है। तो स्यूज का जो फुल नेम था वो क्या था, सुजानी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आपका what was John's full name, John का फुल नेम आपको बतानी है, तो जोनाथन, क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी जोनाथन। ठीक है, on December 25 how far were the they from Cape Town, यानी कि 25 दिसंबर को वे केप टाउन से कितनी दूर थे ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर है 3500 किलोमीटर दूर थे 25 दिसंबर को। ठीक है, नेक्स्ट सवाल है हमारा ऑन जनवरी 2 यानी 2 जनवरी को द वेव्स बिकम, यानी 2 जनवरी को जो लहरें बन गई, कैसी बन गई थी, कैसी दिख रही थी, तो जिगेनेटिक है ना, ये क्या होता है, तो जिगनेटिक क्या होता है, एक विशाल होता है, विशाल बन गया था ये लहर, है ना। चलो नेक्स्ट आते हैं, which part of the journey passed pleasantly. ठीक है, और इसके कहने का मतलब है कि यात्रा का कौन सा भाग जो है वो मतलब सुखद रहा, अच्छा रहा, कौन सा पार्ट आपको बताना है। राइट आंसर हो जाएगा first leg of the journey. ठीक है, पहला जो उसका पहला चरण था जर्नी का, वो जो है काफ़ी सुखद रहा। तो अभी के आज के इस वीडियो में हमने टोटल 20 सवाल आपको समझा दिए। ठीक है, आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जल्द ही इसका पार्ट 2 लेकर आएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.